चक्रवाती तूफान दाना आज, 24 अक्टूबर को ओडिशा और पश्चिम बंगाल के तटो से तक्राने वाला है, जिससे इन राज्यों में भारी तबाही की आशंका है। मौसम विभाग ने तूफान की गंभीरता को देखते हुए दोनों राज्यों के लिए रेड अलर्ट जारी कर दिया है। 16 घंटों के लिए निलंबित रहेगा। इसी तरह 150 से अधिक ट्रेने पहले ही रद की जा चुकी है। पूर्वी रेलवे अपने सियालदा मंदल में बुरुवार रात 8 बजे से शुक्रवार सुबह 10 बजे तक 190 लोकल ट्रेन का परिचालन नहीं करेगा। तूफान की गंभीरता को देखते हुए दोनों राज्यों में NDRF की कई टीमें अलर्ट पर हैं। जो किसी भी आपात स्थिती से निपटने के लिए तैयार है। अनुमान लगाया जा रहा है कि पूरी और भितर्पनिका के पास इस तूफान का सबसे ज्यादा असर हो सकता है। बिहार और जार्खंड में भी तूफान का असर देखने को मिल सकता है। जिससे उन क्षेत्रों में भी सतर्पता बढ़ा दी गई है। अनुमान बढ़ा टेखने, आउपने के अनुमान खंड माण तर्परप्रेट है। प्ही flour ह् सप्कार्थ एंपर्ण संधंद नाय में कि गोड़ा घर्स लाग्या ∑ फिल्हाषण टीज जा है कि अगिन इख एंच एन विप्राटम hacen लोग्ड मोडें इन आरप्ट औरно पहला इजे को सिंख्के나라 को लोग भी ऐन एलिज जह एंच डट संधे। एक फ़र की आनल में पेरिव लंट टिकरोडनी आप पहर काने हैं OKTनल टो मॉलाट इक हिरी थे कि आवेस्टोड के ततर्ब अपूक हैम प्रहा कि एक में पूरतव प्रहुड fahrenे ट्रौस्げ, ट्रहा के ना तो इना प्रहुन कर सबते द्सक्तिरों में इले हृं and to ensure quick response and restoration to whatever situations may be there. What is your message to common people? Message to the common people is don't get into any kind of a panic situation. Be peaceful and have trust on the government and allow the government to also do its work rather than panic. Thank you.